Hello students, Kumar study circle में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग फिर छत्तीसगढ़ के जलप्रपात पर चर्चा करेंगे। आज हम लोग रायपुर संभाग, रायपुर संभाग के जलप्रपात पर चर्चा करेंगे। इससे पहले मैं दो वीडियो बना चुका हूं। दो वीडियो आपका बस्तर संभाग और सरगुजा संभाग, बस्तर संभाग और सरगुजा संभाग पर मैंने दो वीडियो बना चुके हैं। आप देखना चाहते हैं तो मेरे प्लेलिस्ट में जाइए और छत्तीसगढ़ के Short Trick का जो प्लेलिस्ट है उसको दबा कर देख सकते हैं। इसके अलावा लास्ट में मैं लास्ट के वीडियो के लास्ट में भी मैं आपको वो देता हूँ, लिंक देता हूँ, जिसको टच करके आप देख सकते हैं और वीडियो को देख सकते हैं और अध्ययन कर सकते हैं। तो चलिए आज रायपुर संभाग के अंतर्गत जो आने वाले जलप्रपात का हम लोग वर्णन करते हैं। तो वैसे तो छत्तीसगढ़ में बहुत सारे जलप्रपात हैं, 150 से अधिक जलप्रपात है और किसको किसको याद किया जाए, फिर भी मेरी कोशिश है अधिकांश चीज को मैं याद करवाऊं और दिमाग में आपको बैठ जाना चाहिए, क्योंकि आजकल एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस को पूछा जाता है जो अक्सर हम अक्सर किताबों में नहीं दिए रहते हैं। तो रायपुर संभाग के अंतर्गत पांच जिले समाहित है। रायपुर है, बलौदा बाजार है, महासमुंद है, गरिया गरियाबंद है और धमतरी। रायपुर, बलौदा बाजार, महासमुंद, गरियाबंद और धमतरी। रायपुर में अपना कोई जलप्रपात नहीं है, बाकी चारों जिले में अपने अपने जलप्रपात है। जहां बलौदा बाजार में बाघबिल, सिद्धखोल, आमाझरिया, सिद्धि बाबा और कूटन, और महासमुंद में घोड़ाधारा, सात देवधारा और केशवा। और वहीं पर अगर बात किया जाए गरियाबंद का तो कुपाल, देवदहारा, गोड़ेना, घटारानी, जतमई, चिंगरा पगार, गोदना, आमाखोल, बूढ़ा राज और बतालधारा। और धमतरी की बात करें नरहरा और पनबई, ये इतने सारे जलप्रपात पाए जाते हैं। एक एक चीज का हम लोग अध्ययन करते हैं। तो शुरुआत ऊपर से बलौदा बाजार से करते हैं। बलौदा बाजार में बाघबिल, सिद्धखोल, आमाझरिया, सिद्ध बाबा और कूटन, ये पांच याद रखेंगे। बलौदा बाजार में पांच प्रकार के जलप्रपात आपको मिलते हैं। तो हम कैसे याद करें, दिमाग में बैठा है तो याद रखना बलौदा बाजार, इस बाजार से याद करना, वस्तु का मूल्य बाजार में ही सिद्ध होता है, नो डाउट। आपका बिकेगा नहीं बिकेगा, अच्छा है नहीं है, तो बाजार में ही वस्तु का जो होता है मूल्य सिद्ध होता है। इस सिद्ध से ही हम दो चीज को याद कर लेंगे, सिद्ध खोल और सिद्ध बाबा। ठीक है, सिद्ध खोल बाजार से, उसी शब्द से याद करो, बाजार से याद करो, सिद्ध खोल और सिद्ध बाबा, माने बाजार में ही असली मूल्य का सिद्ध होता है ना, सही है या गलत है। दूसरा बात करेंगे, बाजार में ही बाजार में ही आम मिलता माने आमा झरिया। एक चीज याद रखेंगे कि जो आमा झरिया नामक आमा झरिया नामक एक जलप्रपात आपको बलरामपुर में भी देखना पड़ेगा, कंफ्यूज मत होंगे। आमा जलप्रपात, आमा झरिया नामक जलप्रपात आपको बलरामपुर में भी मिलेगा और इसी नाम से आपको बलौदा बाजार, बलरामपुर और बलौदा बाजार, ये भी याद रखेंगे, बल बलरामपुर और बलौदा बाजार दोनों जगह यहाँ पर मिल रहा है। तो ये तीन याद हो जाएगा। बाजार से ही मैंने याद किया, बाजार में सिद्ध होता है, मूल्य की क्या होगा तो सिद्ध कोल और सिद्ध बाबा, और बाजार में ही आम बिकने जाता तो आमा झरिया। अब आता है बाघ बिल और कूटन। बाघ बिल और कूटन को कैसे याद करें तो बल, बल किसके पास है? बल बाघ के पास है। बस चूहे के बिल में ना घुसे, हाँ बस चूहे के बिल में ना घुसे वरना लोग कूट कूट के मारेंगे, बस याद रखना। बाघ जो है, बाघ बल जो है, बल बल से याद करना, बल बाघ के पास है, चूहे के बिल में ना घुसे वरना लोग कूट कूट के मारेंगे। बाघ से आ जाएगा बाघ बिल, बाघ बिल में चूहे के बिल में ना घुसे तो एक आ जाएगा बाघ बिल, और अगर बाघ बिल में घुसेगा तो भाई कूटन, लोग कूटन करेंगे, कूटेंगे उसको, तो कूटन आपको याद हो जाएगा। तो आसानी से बलौदा बाजार के पांच याद रखना, पांच है तो पांचों को इस प्रकार याद करो। अब चलते हैं महासमुंद। महासमुंद की बात की तो तीन जलधाराएं हैं, घोड़ा धारा, सात देवधारा और केसवा। घोड़ा धारा, सात देवधारा और केसवा। चलो महासमुंद का विश्लेषण। महासमुंद में महान धन समुद्र से ऐसे करना, महान धन समुद्र महानदी किनारे, महान धन समुद्र से याद करना, समुद्र में तो धारा होती ही है, और धारा कितना, सात समुद्र पार, हम लोग बोलते हैं ना सात समुद्र पार, तो हमारा आ जाएगा धारा से सात, सात देव धारा और घोड़ा धारा, ठीक है, याद रखना घोड़ा धारा और सात देव धारा, सात देव धारा। देवधारा में भी आपको कंफ्यूजन करेगा क्योंकि सात धारा, सात धारा नामक आपको मिलेगा दंतेवाड़ा में, सात धारा नामक आपको मिलेगा दंतेवाड़ा में जलप्रपात, और देवधारा के नाम से जलप्रपात बीजापुर में मिलेगा, देवधारा के नाम से जलप्रपात बीजापुर में और सात धारा के नाम से दंतेवाड़ा में। और ये कौन सा सात देवधारा है, याद रखना सात देव धारा बोलेगा तो महासमुंद आएगा, क्योंकि समुद्र में तो सात बोलते सात समुद्र पार, ऐसे याद कर सात समुद्र पार किससे जाओगे, घोड़े से ही जाओगे ना, तो घोड़ा धारा। अब घोड़ा धारा से याद है, इसी से हम एक चीज याद कर ले, घोड़ा धारा अगर आपको याद होगा तो घोड़ा कस के लगाम पकड़ो, ठीक है, वरना गिर जाओगे, कस के लगाम पकड़ो घोड़ा का, कसावा, कस्बा ना, या केसवा, सॉरी केसवा आ जाएगा, केसवा करके याद कर लेंगे। तो इसी से ट्रिक से हम लोग याद करने की कोशिश करेंगे। अब अगला है गरियाबंद। गरियाबंद में बहुत सारे आते हैं, करीब दस आ जाते हैं, कुपाल, देवदहारा, गोड़ेना, घटारानी, जत्तमई, चिंगरा पगार, गोदना, आमाखोल, बूढ़ा राज, बताल धारा। हम लोग गरियाबंद से, गरियाबंद से, इस बंद से याद करो, बंद माने पगार बंद, जैसे बोलते हैं आपका पगार बंद किया जाता है, तो इससे, इस बंद से तो एक चीज तो याद हो जाएगा जल्दी से, बंद माने पगार बंद माने चिंगरा पगार, चिंगरा पगार आपको याद हो जाएगा। गरिया बंद अगर जानोगे तो गरिया बंद माने गिरी या पर्वत से घिरा हुआ, इसका सही अर्थ है गिरी या पर्वत से घिरा हुआ, माने पर्वत से चारों ओर घिरा हुआ जो है उसको बोलते हैं गिरी या पर्वत। तो आपको अगर इसका अर्थ मालूम है गरियाबंद का, गिरी या पर्वत से घिरा हुआ, तो पर्वत में घटा होती है ना, पर्वत होगा तो पर्वत के ऊपर घटा छाए रहती है, बस याद हो जाएगा घटा रानी।
घटा रानी और पर्वत, पर्वतों के देवता कौन है? हमारे शिव भगवान ना कैलाश पर्वत में रहते हैं भगवान शिव। अगर इसको याद करो पर्वतों के देवता कौन है तो कैलाश पर्वत भगवान शिव के याद करोगे तो इससे बहुत सारा याद हो जाएगा। देवता से आप करोगे देव देहरा, देव देहरा याद करना यहाँ पर। दूसरा भगवान शिव की बात करना तो गोंड आदिवासी शिव को बूढ़ा देव कहते हैं। शिव को ही शिव का ही बूढ़ा देव क्या है? बूढ़ा देव शिव का ही रूप है, माने बूढ़ा राजा। बूढ़ा राजा याद करना गोंड आदिवासी, इस गोंड से ही आप याद कर सकते हैं गोंडना, इस गोंड से याद करना गोणेना, और गोंड आदिवासी लोग गोदना बहुत गुदवाते हैं, तो गोदना करके याद करवा लेना। और अगर मैं याद करूं शिव, शिव जो होते हैं, शिव की जटा की जटा से धारा निकलते निकलते हैं, जटा, शिव की जटा से धारा निकलती है, इस जटा से ही हम लोग याद करेंगे कौन सा? जतमई। जटा से याद करेंगे जतमई। और जो धारा निकली है शिव के, शिव से कहाँ जाती है? बिल्कुल पाताल में जाती है, तो पाताल धारा याद रखना, पाताल धारा बिल्कुल पाताल में जाती है इनकी धारा, और सिर से निकलकर ऐसे गंगा नदी निकलते दिखाया गया, तो पाताल धारा याद करेंगे, ठीक है। और हम शिव से ही याद करने की कोशिश करेंगे, शिव बड़े कृपालु देवता है, जिसको चाहे वर देते हैं, तो शिव से कृपालु देवता ने कृपाल करके याद कर लेना। और एक चीज और, शिव जो है बैठते हैं, शिव बाघ की खोल में बैठते हैं, खोल होता है उसका खाल ना, तो आमा खोल, ये याद कर लेंगे। तो इस प्रकार पूरा एक चीज याद करो। गरिया बंद, अगर मेरे को गरिया का अर्थ पता चल गया, बंद से तो पगार बंद याद हो जाएगा, और गरिया का पर्वतों से घिरा हुआ, और पर्वत में तो हमेशा घटा छाए रहते, तो घटा रानी, और पर्वत का राजा अगर मेरे को शंकर देव पता चल गया, भगवान शिव, तो भगवान शिव के जितने भी चीज है, कृपालु देवता है तो कृपालु आ जाएगा, बाघ के खाल के नीचे बैठते हैं तो बाघ तो आ जाएगा आपका खोल ना, आमा खोल आप, आपको याद हो जाएगा। हम जानते हैं कि गुण, गुण राजा लोग, गुण लोग शिव को ही बूढ़ा देव कहते हैं, तो बूढ़ा राजा आ जाएगा। गुण से ही मैंने गोणेना याद करवा दिया। गुण लोग गोदना प्रिय है तो गोदना होता है शिव की जटा से, जटा से धारा निकलते, जटा से जटमई और धारा से बोताल धारा। एक चीज भगवान को याद करो, पूरा चीज आपको याद होता चला जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है धमतरी, जो लास्ट आता है। धमतरी में दो है, नरहरा और पनवई, केवल दो है, नरहरा और पनवई। कैसे याद करोगे? धमतरी, धम, धमतरी, धम धन तरई, धम मने धम धन तरई, ऐसे याद करो। कोई नर, कोई नर धम से नीचे गिरा, उसे पेन हुआ और मुंह से आवाज निकली उई। कोई नर धम से नीचे गिरा, उसी को उसे पेन हुआ माने दर्द हुआ और मुंह से आवाज निकली उई। मैं नर से याद किया नरहरा, और मैंने याद किया पेन और उई से याद किया पेन और पनवई ना, पेन और उई से याद किया पनवई, ठीक है। इस प्रकार चारों आप याद करने की कोशिश करेंगे। 150 याद करना है सर आपको, और इसी ढंग से याद करोगे तो आपको याद, हाँ दो तीन बार आपको दोहराना पड़ेगा क्योंकि दोहराव आ रहा है, मैंने हर जुस में आता कुछ ना कुछ दोहराव, तो, तो कहाँ पर है ये अंतर करके आपको याद करना होगा, तो सारे के सारे आपको याद होते चले जाएंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.